देखिए, कल शाम को माननीय मुख्यमंत्री जी को पेट में प्रॉब्लम होने की वजह से माइनर इन्फेक्शन जो गैस्ट्रिक की वजह से, गैस्ट्राइटिस की वजह से हुआ, उसको लेके पेन होने की वजह से माननीय मुख्यमंत्री जी को तकरीबन 2:30-3 बजे सवेरे के टाइम जो है IGMC में एडमिट हुए हैं और उसके बाद उनका उपचार जो है डॉक्टर कर रहे हैं। कोई भी सीरियस प्रॉब्लम नहीं है। जो अभी तक डॉक्टरों से बात हुई है कि गैस्ट्राइटिस होने की वजह से, माइनर इन्फेक्शन होने की वजह से उसको लेके जो भी उपचार है, जो टेस्ट हैं रूटीन के, वो डॉक्टर्स कर रहे हैं। तो ये एक मुझे लगता है कि ये प्रोसेस 1-2 दिन चल सकता है जो इनका डायग्नोज चल रहा है, और कोई भी घबराने की या कोई भी सीरियस प्रॉब्लम नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी बिल्कुल स्वस्थ हैं और बहुत जल्दी मुझे लगता है 1-2 दिन के अंदर जो है डिस्चार्ज भी जाके घर अपने जाएंगे। तो स्वास्थ्य को लेके चिंता का कोई विषय नहीं। एक रूटीन में जो अब उनके आगे चेकअप होना है, जो रूटीन टेस्ट होने हैं, वो डॉक्टर्स जो है कर रहे हैं। नहीं, ये उससे कोई रिलेशन नहीं है। लगातार मुख्यमंत्री जी जिस तरह से काम कर रहे हैं, पहले कुल्लू गए, वहाँ पर जो राहत का आयोजन किया गया, जो राहत देने का जो जिला के अंदर हो रहे हैं, उसके बाद मंडी डिस्ट्रिक्ट में था, बिलासपुर जिला में कल था। तो लगातार सफ़र और ओवर एक्सर्शन की वजह से और कुछ खाने पीने की वजह से बाहर धाम भी हुई, कुछ ऑयली चीज़ें खाने की वजह से, गैस्ट्राइटिस होने की वजह से, गैस्ट्रिक की वजह से जो इन्फेक्शन हुआ है स्टोमक में, उसकी वजह से पेन होने की वजह से ये सारा मामला है। कोई भी सीरियस जो है जिसकी आप बात कर रहे हैं, ऐसी कोई सीरियस बीमारी नहीं है। जब तो आए उनके टेस्ट हुए हैं, ब्लड टेस्ट हुआ है और अल्ट्रासाउंड किया है, तो कोई भी चिंता का विषय नहीं है। मैं मिला भी हूँ खुद मुख्यमंत्री जी से, तो ये मैटर यही है कि वो अपना जो और रूटीन टेस्ट है वो मुझे लगता है कि वो पूरे होने ज़रूरी हैं। तो उसमें जो एक दिन का, तो वही एक मुझे लगता है वो ज़रूरी भी है। और जहाँ तक डॉक्टर से भी बात हुई है कि कोई भी सीरियस समस्या बिल्कुल नहीं है। और मेरी ये सबसे ये भी अपील रहेगी कि किसी प्रकार की कोई किसी को चिंता करने के विषय नहीं, मुख्यमंत्री जी पूरी तरह से स्वस्थ हैं। ये बहुत छोटा सा माइनर इन्फेक्शन होने की वजह से जो पेन था वो भी ख़त्म हो चुका है।
और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है। भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।